हेलो बच्चों, आज हम मेरे रजा साहब यह सुजाता बजाज जी का संस्मरण देखेंगे। संस्मरण यानी क्या? संस्मरण यानी किसी की याद में या उनके स्मरण में लिखा हुआ कोई भी साहित्य। तो चलो सबसे पहले सुजाता बजाज जी का परिचय देखते हैं। सुजाता बजाज जी का जन्म राजस्थान के जयपुर में हुआ। वह एक प्रसिद्ध चित्रकार है। आजकल वह कहाँ रहती है? तो पेरिस में रहती है। आपके चित्र एवं मूर्तिकला भारतीय रंग में डूबी हुई रहती है। आपके चित्रों एवं मूर्तियों पर प्राचीन संस्कृति एवं कला की छाप दिखाई पड़ती है। आपने अपनी कला में ऐसी दुनिया का सृजन किया है जिसमें सादगी भी है और रंगीनी भी, खुशी भी है और गम भी। उनकी प्रमुख कृतियाँ कौन सी है? तो सुजाता जी द्वारा बनाए गए गणेश जी के चित्रों पर आधारित उनका एक पुस्तक प्रकाशित है। गद्य संबंधी क्या है? तो प्रस्तुत पाठ में प्रसिद्ध चित्रकार सैयद हैदर रजा के बारे में लेखिका सुजाता बजाज ने अपने संस्मरण लिखे हैं। यहाँ रजा साहब के सर्वधर्म समभाव, मानव मात्र से प्रेम, युवा कलाकारों को प्रोत्साहन, उनकी जिज्ञासा वृत्ति, कृतियों के प्रति लगाव आदि गुणों को दर्शाया है। इस पाठ में एक सच्चे कलाकार के दर्शन होते हैं। देखिए, कलाकार तो होते हैं, लेकिन सच्चा कलाकार कैसा होता है, यह इस पाठ में बताया है। तो चलो, तेईस जुलाई सुबह सुबह ही समाचार मिला, रजा साहब नहीं रहे और यह सुनते ही मानस पटल पर यादों की एक कतार सी लग गई। देखिए, कौन सा दिन था? तेईस जुलाई, सुबह सुबह का समा समय था। कौन सा समाचार मिला? रजा साहब नहीं रहे। बाद में क्या हुआ? उनकी जो यादें थी वह आँखों के सामने मानस पटल पर आने लगी। पिछले फरवरी की ही बात है, मैं दिल्ली पहुँची थी। देखिए, फरवरी की बात है, सुजाता बजाज जी दिल्ली पहुँची थी। किस लिए? गणपति प्रदर्शनी के लिए। वह सोच ही रही थी उस प्रदर्शनी के उद्घाटन के अवसर पर उन्हें बुलाया जाए, लेकिन क्या हुआ, उस रात कुछ अनहोनी ही हुई। उस रात रजा साहब सपने में आए, उन्होंने उठाया और बातें भी की। उन्होंने इस शो के लिए शुभकामनाएँ भी दी। कहने लगे, सुजाता एक बार मुझसे मिलने आ जाओ, अब मैं जाने वाला हूँ। इसके बाद तो रुकना मुश्किल था। सुजाता जी फौरन उनसे मिलने गई।
मिलने के बाद क्या हुआ? उन्होंने उनका हाथ हाथों क्या किया? उनके हाथों को छुआ। उस वक्त क्या हुआ था? उनकी सिर्फ सांस चल रही थी। वो अलविदा कह कहकर लौट आई। रजा साहब कैसे थे? अपने धर्म के साथ साथ उतने ही हिंदू और ईसाई भी थे। उनके स्टूडियो में गणपति की मूर्ति, क्रॉस, बाइबल, गीता, कुरान, उनकी माँ का एक फोटो, गांधी जी की आत्मकथा व भारत से लाई हुई मोगरे की कुछ सूखी मालाएं सब एक साथ रखा रह, रहता था। वे गणेश को क्या करते थे? देखिए, वे गणेश को भी पूजते थे और हर रविवार को सुबह चर्च भी जाते थे। यानी उनमें सर्वधर्म समभाव की भावना थी। क्या था? सर्वधर्म समभाव की भावना थी। एक दिन जहांगीर आर्ट गैलरी में प्रदर्शनी देखते हुए किसी ने कहा, अरे यह तो एस एच रजा है। मैं एकदम सावधान हो गई क्योंकि मेरी सूची में उनका भी नाम था। मैंने उनसे उनके पास जाकर कहा, रजा साहब आपसे बात करनी है। देखिए, वो फौरन उनके पास गई और क्या कहा, आपसे मुझे बातें करनी है। वो सुजाता की तरफ देखते ही रह गए। उन्होंने क्या फिर किया, इंटरव्यू दिया। बहुत सारे बातें भी हुई। अचानक उन्होंने क्या किया, सुजाता जी से पूछा, आप और क्या क्या करती हो? तो सुजाता जी ने जवाब दिया, मैं कलाकार हूँ, पेंट करती हूँ। वो क्या हो गए, तुरंत खड़े हो गए और उनका काम देखने के लिए चल पड़े। फिर क्या हुआ, सुजाता जी तो सोच में पड़ गई। मेरा काम तो पुणे में है, सुजाता जी ने बताया। वो बोले, तो चलो पुणे। ताज होटल के सामने से उन्होंने टैक्सी ली और सीधे सीधे पुणे पहुंचे। उन्होंने सुजाता जी का काम देखा और फिर कहा, आपको पेरिस आना है, आपका भविष्य बहुत उज्जवल है। छोटी से छोटी बात भी उनके लिए महत्वपूर्ण हुआ करती थी। बड़ी तन्मयता और लगन के साथ करते थे सब कुछ। देखिए वो कैसे करते थे, बड़ी तन्मयता से और लगन के साथ सब कुछ करते थे। पेंटिंग बिकने के बाद पैकिंग में भी उनकी रुचि हुआ करती थी। कोई इस काम में मदद करना चाहता तो मना कर देते थे, यानी वो काम वह अकेला ही करते थे, किसी को हाथ नहीं लगाने देते थे। बड़े करीने से धैर्य के साथ वे पैकिंग करते। कहते थे, लड़की ससुराल जा रही है, उसे संभाल कर भेजना है। जब वे किसी को पत्र लिखते या कुछ और लिखते तो क्या होता? तो यह सवाल तो बिल्कुल मत पूछिए। हर शब्द, हर पंक्ति को वो नाप तोल कर लिखते थे। फूल उन्हें बहुत प्यारे लगते थे। देखिए उन्हें क्या पसंद था? फूल।